मैं एक महिने से रोज पचास रुपे की दवाई ले रहा हूँ पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब कोई बात नहीं कल से मैं तुम्हें चालिस रुपे की दवाई दूँगा दस रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डाक्टर साब एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मौशन लगनी वाली दवाय क्यों दे दि वो इसलिए तू अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डाक्टर साब मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साथ तुम रोज सुवै दो ही रोटियां खाया करो ठीक है पर एक बात बता दो डाक्टर साथ ये दो रोटियां खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो चल रोटियों को शोड़ो स्वच्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ तुम रोज कितनी देर खेलते हो जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो बड़े मूर रखो यार तुम तो पागल हो गए हो कैसे हुए मैंने एक विद्वा से शादी की उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई मगर मैं उसकी नानी का शोहर था इसलिए वह मेरी 89 भी हुई इसी तरह मेरा बेटा अपने दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया और अबे चुप कर, मुझे भी पागल गरेगा क्या? लो ये में दवाई लिखता हूं डाक्टर साब दवाई जरूर लिखो, लेकिन कडवी मत लिखना अरे चुप कर बट डाक्टर साब, दवाई जरूर लिख दो पर कडवी मत लिखना रमत तरीखातर एक किलो जलेबी लिखते हूं बैट जा, ज्यादा मत बोल डाक्टर साब, परचे पर ऐसा क्या लिखते हो, जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लिखता हूं, मनना तो लूट लिया, और तू भी लूट ले